ओम शांति, आप सबको स्वागत है। आज हम कर रहे हैं रिकॉर्डिंग 16 सितंबर की ईश्वर वरदान की, जहाँ परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम परदर्शन को रोकें। देखिए, हमारा सारा टाइम जो होता है ना वेस्ट, वो इसी चीज़ में होता है कि इसके अंदर कोई मिस्टेक पर ढूंढ लूँ। और ये एक आदत पड़ चुकी है हम लोगों को कि हम औरों के अंदर की कभी कमज़ोरी जब हम सोचते हैं या उसके बारे में वर्णन करते हैं या उसके बारे में हम अगर समय बिताते हैं उस चीज़ में और या औरों को बताते हैं हम उसके बारे में, तो हमारा बहुत एनर्जी, बहुत टाइम वेस्ट होता है। एंड परमात्मा कहते हैं ये बहुत बड़ी बीमारी बन चुकी है सारी दुनिया में, एक दूसरे की कमियां, खामियां, कमज़ोरियों के बारे में सोचना और बोलना और वर्णन करना और उसको चित्त में रखना। तो उसको हम ख़त्म कैसे करें? हम अपनी स्क्रिप्ट को अपनी लाइफ में जो एक्टिंग करना है, हम सब देखिए, हम सब एक्टर्स हैं यहाँ पर, हम एक्टिंग करना है अपनी अपनी, लेकिन हम करते हैं क्या, हम दूसरों की एक्टिंग को देखते हैं, उसको कॉपी करते हैं और कुछ समय बाद में कुछ जो कि बहुत ही सेंसिटिव लोग हैं उनको पता चल गया होता है या पता चल जाता है कि भैया जो मैं किसी के बारे में सोच रहा था, बोल रहा था उसकी बुराइयों के बारे में, वो बुराई तो आज मेरे अंदर आ गई हैं। ये कैसे हो सकता है? ये वायरस मेरे अंदर कैसे ट्रांसफ़र हो गया है? ये होता है औरों के बारे में सोचते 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 हम उनके जैसे ही बन जाते हैं, उनके जैसी एक्टिंग करना शुरू कर देते हैं। तो इससे बचे कैसे? तो परमात्मा कहते हैं आज के टाइटल में स्वदर्शन चक्र के टाइटल की स्मृति द्वारा स्व का दर्शन करना, ना कि औरों का दर्शन करना। परदर्शन मुक्त बनने वाले मायाजीत भव। माया मतलब क्या होगा कि किसी की बुराइयां देखी, किसी के अंदर कमजोरी देखी तो हमारे अंदर ego स्टार्ट हो जाती है, बढ़नी शुरू हो जाती है। देखा मैं तो ठीक हूँ, मेरे अंदर तो है नहीं, वही इंसान गलत है। और हम ज़्यादातर अपना टाइम स्पेंड करते हैं ये प्रूव करने कि मैं ठीक हूँ, वो इंसान गलत है। और हमारी पूरी ऊर्जा इसमें जाती है और उसमें ego आ जाती है और इतना तक हो जाता है कि हमें कभी कभी अपनी कमी कमजोरियाँ दिखती नहीं है, जिस कारण से रिलेशनशिप बिगड़ते हैं। हमारे संबंध सिर्फ फैमिली के वाले नहीं, हमारे काम काज के संबंध, बिजनेस के संबंध, जॉब के संबंध, जहाँ भी, भी संबंध है, संबंध संबंध होते हैं, वो बिगड़ने शुरू हो जाते हैं क्योंकि हम अपनी कमी कमज़ोरियों को देखते नहीं, हम औरों की कमी कमज़ोरियों को ज़्यादा अपने दिल में रखते हैं और दिमाग में रखते हैं। तो उससे क्या होता है कि हमारे अंदर या तो ईर्ष्या या घृणा या नफरत या हमारे अंदर एक अहंकार आ जाता है, जिसको हम माया कहते हैं। इसको हटाएं कैसे? स्वदर्शन से। तो परमात्मा कहते हैं संगम युग पर स्वयं बाप बच्चों को भिन्न भिन्न टाइटल देते हैं। मैं सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, मैं महान आत्मा हूँ, मैं स्वदर्शन चक्रधारी आत्मा हूँ, मैं स्वचिंतन करने वाली आत्मा हूँ। स्वचिंतन, परचिंतन नहीं, स्व का चिंतन करने वाली। तो देते हैं उन्हीं टाइटल्स को स्मृति में रखो तो श्रेष्ठ स्थिति में सहज ही स्थित हो जाएंगे। कि हमें स्टॉप करना है अपने आप को, औरों के बारे में सोचना नहीं, अपने बारे में सोचो। अपने बारे में सोचो तो क्या सोचो? अपने बारे में अपने अंदर अच्छाइयाँ भी हैं और अपने अंदर बुराइयाँ भी हैं, दोनों के बारे में सोचना है और बुराइयों को अच्छाई में परिवर्तन करना है।
सिर्फ बुद्धि से वर्णन नहीं करो, लेकिन सीट पर सेट हो जाओ। ये नहीं कि मैं महान आत्मा हूँ, शक्तिशाली आत्मा हूँ, मैं स्व चिंतन करने वाली आत्मा हूँ, ये सिर्फ बुद्धि से हो गया। परमात्मा चाहते हैं कि उसकी सीट पर सेट मतलब क्या हो गया, दिल से सेट हो जाओ कि हाँ मेरा मन है कि मैं अपने बारे में ही सोचूं और के बारे में ना सोचूं, इसलिए मुझे ये जो स्वमान है या ये मेरे लिए जो इम्पोर्टेंट सोच है वो मुझे बरकरार रखनी है कि मुझे स्व का चिंतन करना है, पर चिंतन नहीं करना है। फिर परमात्मा कहते हैं जैसा टाइटल वैसी स्थिति हो। यदि स्वदर्शन चक्रधारी का टाइटल स्मृति में रहे तो परदर्शन चल नहीं सकता। ये भी टाइटल है ना, मैं स्वदर्शन चक्रधारी आत्मा हूँ या मैं selffocus करने वाली आत्मा हूँ, मैं औरों के ऊपर फोकस नहीं करती। तो औरों पे फोकस का मतलब कुछ लोग समझ लेते हैं कि औरों के ऊपर फोकस नहीं करना मतलब कि उनके बारे में सोचो ही मत, उनके केयर मत करो, ये बात वो नहीं हो रही है। स्वदर्शन करने का मतलब कि मेरे को अपने अंदर की कमी कमजोरियाँ निकालनी है, अपने अंदर जो अच्छाई है उनको बढ़ाना है, जिसको कहते हैं स्वदर्शन। और परदर्शन छोड़ने का मतलब ये नहीं कि औरों के बारे में सोचना ही छोड़ दिया, उनको केयर करना ही छोड़ दिया, ये नहीं। फिर रिलेशनशिप्स कैसे इंप्रूव होंगे आपके और प्रॉब्लम्स आएंगी। तो परदर्शन का मतलब पर के अंदर जो कमी कमजोरियाँ उसको चित्त में ना रखो, उनका वर्णन ना करो, उनके बारे में सोचो मत। नहीं तो हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप खराब होते हैं, नहीं तो फ्रेंड्स के रिलेशनशिप खराब होते हैं, कोई भी रिलेशनशिप खराब हो जाता है आपका। फिर परमात्मा कहते हैं यदि स्वदर्शन चक्रधारी का टाइटल स्मृति में रहे तो परदर्शन चल नहीं सकता। स्वदर्शन चक्रधारी अर्थात मायाजीत, कि मैं अपने ऊपर ही स्व का दर्शन कर रहा हूँ, मैं अपने ही चिंतन कर रहा हूँ, अपने बारे में सोच रहा हूँ, तो मेरे अंदर ना ईर्ष्या, ना घृणा, ना नफरत, आलस्य, अलबेलापन कुछ नहीं आ सकता, ना अहंकार आ सकता है, क्योंकि किसी और के बारे में मैंने गलत नहीं सोचा। माया उसके आगे आने की हिम्मत भी नहीं रख सकती। मैंने किसी के बारे में सोचा ही नहीं, किसी के ऊपर सोचा ही नहीं, तो मेरे अंदर माया, माया मतलब अहंकार, क्रोध, ईर्ष्या, घृणा, नफरत, अटैचमेंट, ये सारी चीज़ें कैसे आ सकती हैं? स्वदर्शन चक्र के आगे कोई भी ठहर नहीं सकता। ये कैसे करें, ये कैसे समझें, इसको समझने के लिए आपको ब्रह्मा कुमारी इसमें आकर के और डिटेल में समझना पड़ेगा कि आप अपने बारे में सोचें, औरों के बारे में ना सोचें। इसके साथ ओम शांति।